हेलो फ्रेंट्स दू सब्सक्राइब एंड क्लिक ओन रिंग आइकन तो गेट फास्ट नॉटिफिकेशन वेल्कम फ्रेंट्स अलफ धन पर लाश्ट वीडियो मैंने देखा था एक्च्वल बिल और क्वांटिटी बिल मतलब जितना हमें बिल बनाना है उससे रेलेटिड वीडियो की आज हम बात करेंगे फ्री आइटम इन्वोईज के बारे में फ्री आइटम इन्वोईज means कि हमने कोई प्रोड़क्ट अगर दिया है और उसके साथ कोई प्रोड़क्ट हम दे रहे हैं तो उसका जो बिल है वो जीरो क्वांटिटी का हमें चार्ज करना है इसका मतलब कि हमें जो बिल है वो कस्टुमर में एड नहीं करना है सिर्फ आइ तो zero value entry या free item entry हम कैसे tally में pass करेंगे वो ही आज की class में हम देखने वाले हैं सबसे पहले आपको करना क्या होगा एक firm बनानी है firm बनाने के बाद F11, F2 करते हुए enable zero value transactions इस feature को आपको yes set रखना है अगर आप ऐसा नहीं करते तो आप zero item rate किसी भी entry का pass नहीं कर सकते invoice में वो मै आपको practically भी करके बता देता हूँ यहाँ पर आपको याद रखना है कि आपको enable zero value transactions को yes रखना है उसके बाद आप जो भी detail है inventory की वो आप pass करा देंगे units of measure pass करा दिया item हमने कुछ यहाँ पर pass करा दिया जैसे samsung j6 mobile जिसका opening balance हमने रख लिया है 5 pieces 16,500 रुपे पर पीस के हिसा pieces का stock available है और 50 रुपे पर पीस के हिसाब से अब जब हम customer को यह product बेच रहे हैं samsung j6 mobile का तो यहाँ पर cover हम उसके साथ free दे रहे हैं तो party का एक laser बना दिया है हमने परसांत sundry data में रखते हुए sale का एक laser हमने pass करा दिया है और entry हमें pass करानी है F8 के अंदर stock हमारे पास पहले से available हैं तो हम sale जब कर रहे हैं तो आप यहाँ पर देखेंगे samsung j6 mobile हमने यहाँ पर डाल दिया है one pieces जिसका rate हमने sale price डाल दिया है 70,000 17,000 पास कराने के बाद आप जब नीचे mobile cover j6 samsung डालेंगे तो हमने quantity दो उसकी डाली है क्योंकि quantity total product तो हम उसे दो दे रहे हैं लेकिन जो rate है वो हमने यहाँ पर पास नहीं कराया है इसका मतलब zero value transactions हम पास कर रहे हैं और ऐसा पास हो जाएगा क्योंकि हमने उसकी features को activate किया ह हुआ है अगर ऐसा नहीं करते activate feature तो फिर वो stock में से भी कम नहीं होगा practically हम देख लेंगे अभी वो किस तरीके से हम करेंगे आप इसका invoice देखेंगे तो जब आप customer को invoice देंगे तो वहाँ पर mention होगा कि आपने यह product भी दिया है लेकिन उसका rate यहाँ पर नहीं है तो इस तरी every item invoice अब इसको हम practically देख लेते हैं तो टैली के अंदर हमने एक firm अल्रेडी बना ली है अभी हमने features को activate नहीं करा है सबसे पहले मैं आपको वता देता हूँ कि अगर without feature हम करते है work तो उसका result आता है यहाँ पर हमने inventory के अंदर एक unit बना दिया है pieces उसके बाद दो product हमने डाल द अविलेबल है 16,500 रुपे का rate और Samsung J6 का cover इसके हमारे पास 25 pieces अविलेबल है और 50 रुपे पर piece के हिसाब से हमारे पास stock पड़ा हुआ है अब सीधा हमने जो product बेचा है परसांत को हम उस party का एक laser डाल देंगे laser हमें sun dry data के अंदर पास करना है क्योंकि जितनी भी हमारे customer है उन सब को हम data की list में पास कराते हैं उसके बाद sale का एक laser हम बना देते हैं हम चाहें तो यह bill GST के साथ भी बना सकते हैं उसके लिए हमें बस features को activate करते हुए CGST, SGST के laser को पास कराना होगा तो फिलाल तो मैं आपको simple invoice एक बार बना के दिखा देता हूँ यहाँ पर sale करने के लिए हम यहाँ पर जब F8 में प्रेस करेंगे, F8 प्रेस करने के बाद परसांत को जब हमने product बेचे हैं Samsung J6 पहले mobile हम दे रहे हैं 17,000 रुपे का और उसके साथ यहाँ से Samsung J6 cover का एक piece क्योंकि rate अगर मैं यहाँ पर डालूँगा तो वो customer के bill में add हो जाएगा इसलिए मुझे rate अभ से pass कराता हूँ उसके बाद अगर मैं stock summary को देखूंगा तो आप भी देखेंगे कि यहाँ पर हमारा जो Samsung J6 mobile है वो तो कम हो चुका है लेकिन Samsung J6 के cover अभी भी 25 अवे लेवल हैं जबकि हमने इसकी entry pass कराई थी bill के अंदर तो वो इसलिए नहीं हुआ क्योंकि हमने free entry के लिए वो features को activate नहीं करा है अगर आप daybook में जाकर वापिस वो invoice देखें तो उसमें वो entry add नहीं हुए है उसका reason यही है कि हमने features को activate नहीं करा अब हम क्या कर देंगे F11, F2 प्रेस करते हुए यहाँ पर zero value transactions को set कर देना है yes और उसके बाद हमें फिर से वो ही चीज लेनी है यहाँ स उसका reason क्योंकि हमने features को activate कर दिया है अब stock summary में आप देखेंगे cover के भी 24 पीस available है और Samsung के J6 mobile तो पहले ही already stock में से कम हो चुके थे आपको इसका print निकालना है today book के अंदर जाते हुए entry पर enter करते हुए alt p से आप alt z करते हुए इसके screen जूम करके पूरी report देख सकते हैं तो यह था एक छोटा सा practical free item entry आप किस तरीके से टैली में करेंगे next video में इस related practical questions है वो भी हम सीखेंगे तो आज की वीडियो में इतना ही बाकी के अपडेशन के लिए आप जुड़े रहिए self अद्धन के साथ thank you है जुड़ेशद हुड़े झाले हुड़े जूड़ेशन के शवराओेशन के लाइवाचे में इसके साथ जा बाकी साथा उन जश्वरेशन के साथ हैं हैं जूरा स्बण्य को हैं जूए टान